नमस्कार, आप सभी का स्वागत है इंडिया न्यूज में। मैं हूं आपके साथ कशिश पांडे। बॉलीवुड के खिलाड़ी यानी सुपरस्टार अक्षय कुमार का बीते साल फिल्मों का सफर अच्छा नहीं रहा। बड़े पर्दे पर अभिनेता की रिलीज हुई सभी मेगा बजट फिल्में बुरी तरह से फ्लॉप रही थी, लेकिन अक्षय इन असफल फिल्मों की बुरी यादें पीछे छोड़कर नए साल यानी 2023 की अपनी पहली फिल्म की रिलीज के लिए पूरी तरह से तैयार है। राज मेहता के निर्देशन में बनी कॉमेडी ड्रामा फिल्म Selfiee से अक्षय कुमार इस साल बड़े पर्दे पर अपना खाता खोलने जा रहे हैं। इस कॉमेडी फिल्म में पिछले कई वर्षों से बड़े पर्दे से दूर Imran hashmi मुख्य भूमिका निभाते हुए नजर आने वाले हैं। ऐसे में देखना दिलचस्प होने वाला है कि दोनों की जोड़ी कितना कमाल कर पाती है। सभी को इस जोड़ी को पर्दे पर देखने की उत्सुकता है। ऐसे में सभी की एक्साइटमेंट को और बढ़ाते हुए Selfiee के ट्रेलर की रिलीज डेट सामने आ गई है। अक्षय कुमार और Imran hashmi अभिनीत इस फिल्म की रिलीज डेट पहले ही सामने आ चुकी है। पृथ्वीराज प्रोडक्शन, धर्मा प्रोडक्शन और केप ऑफ गुड फिल्म्स द्वारा निर्मित Selfiee अगले महीने 24 फरवरी 2023 को सिनेमाघरों में दस्तक देगी। ऐसे में कुछ रिपोर्ट सामने आ रही हैं जिसमें दावा किया जा रहा है कि इस बहुप्रतीक्षित फिल्म का ट्रेलर 22 जनवरी को रिलीज किया जाएगा। इसके साथ उन रिपोर्ट्स के अनुसार Selfiee का ट्रेलर एक कार्यक्रम के दौरान रि-, रिलीज किया जाएगा। पहले फिल्म का ट्रेलर 19 जनवरी को रिलीज होने वाला था, लेकिन किसी कारण से इसे स्थगित किया गया। जी हाँ, इसे रोक दिया गया था किसी कारण की वजह से। हालांकि अभी इस फिल्म के मेकर्स या फिर कलाकारों की तरफ से इसकी कोई आधिकारिक घोषणा नहीं की गई है। सामने आई रिपोर्ट्स के अनुसार Selfiee का ट्रेलर अक्षय कुमार की अब तक की सभी कॉमेडी फिल्म से कई ज्यादा अच्छा होने वाला है। ट्रेलर में ऐसे बहुत से पल आने वाले, आने का दावा किया जा रहा है जो लोगों को खूब गुदगुदाएगा, यानी बहुत हंसाने वाला है। आपको बताते हैं, Selfiee पहले पहली फिल्म है जिसमें अक्षय और Imran hashmi एक साथ काम करने वाले हैं। इन दोनों के अलावा इस फिल्म में नुसरत भरूचा और डायना पेंटी भी मुख्य भूमिका में है। Selfiee पृथ्वीराज सुकुमारन अभिनीत Malayalam hit film driving licence का हिंदी रीमेक है। सबकी निगाहें Selfiee पर है क्योंकि ये अक्षय कुमार के बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप फिल्मों के सफर को खत्म कर सकती है। वहीं इसके अलावा अभिनीत के पास बहुत सी फिल्में हैं जो 2023 और 2024 में रिलीज होने वाली हैं। दूसरी तरफ इमरान खान सलमान खान की मच अवेटेड फिल्म टाइगर 3 में अभिनय करते दिखाई देंगे। टाइगर 3 इस साल दिवाली पर रिलीज होने वाली सबसे बड़ी फिल्म मानी जा रही है। तो ज-, आ, इसी तरह की तमाम खबरों के लिए जुड़े रहिए इंडिया न्यूज के साथ।